मुबारक हो, ईद का चांद नज़र आ चुका है। Mera Safar की पूरी फैमिली को आपके भाई, आपके दोस्त, आपके बेटे faraz malik की तरफ से ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। अल्लाह आप सभी को खुश रखे। ये खुशियों का त्यौहार है और इस त्यौहार में हम सभी को अपनों के साथ खुशियां बांटनी चाहिए। आप सभी लोग अपनों के साथ मिलकर ईद का त्यौहार मनाएं। जो भी गिले शिकवे हैं, अगर आपके भाई से कोई मनमुटाव है, आपके बहन से कोई मनमुटाव है, अपने भाई बहनों के बीच में प्यार मोहब्बत बांटते हुए उस मनमुटाव को दूर करें और एक दूसरे को गले लगाएं। एक बार फिर से आपको Mera Safar की टीम की तरफ से ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। मेरे दोस्तों, ये खुशियों का त्यौहार है हमारे लिए और वाकई में इस त्यौहार में खुशियां मनानी चाहिए, लेकिन इन खुशियों के बीच गाज़ा को मत भूल जाना। गाज़ा के अंदर जो हालात हैं उसको ज़रूर याद रखना। वैसे ये हमारी जिम्मेदारी है, हम आपको गाज़ा को तब तक नहीं भूलने देंगे जब तक गाज़ा के लोगों को सुकून नहीं मिल जाता। रोज़ाना ताज़ा हालात आपको दिखाते रहेंगे। आज गाज़ा के अंदर ईद मनाई जा रही है, क्योंकि वहाँ पर एक दिन पहले रोज़ा हुआ था, तो आज गाज़ा के अंदर ईद थी। गाज़ा के अंदर आज बहुत ज़्यादा बारिश भी हुई है और उसी बारिश के बीच लोगों ने सड़कों पर खड़े होकर ईद की नमाज अदा की है। ये तस्वीर उत्तरी गाज़ा के जवालिया से सामने आ रही है, जहां पर एक भी मस्जिद नहीं बची है। इसराइल ने जवालिया के एरिया में सारी मस्जिदों को शहीद कर दिया है, जिस वजह से ईद की नमाज लोगों ने रोड पर पढ़ी। बारिश बहुत ज़्यादा हो रही थी और उसी बारिश के बीच में गाज़ा के इन लोगों ने खंडरों के बीच ईद की नमाज अदा की है। शुक्र है अल्लाह का कि कम से कम ईद की नमाज पढ़ने के लिए इनको अपना घर तो मिला, भले ही खंडर है लेकिन घर तो मिला। गाज़ा से इसराइल की सेना दो दिन पहले ही वापस गई है। गाज़ा के लोग अपने खंडरों में वापस आ चुके हैं, लेकिन वहां पर ना तो मस्जिद है और ना ही किसी तरह का कोई घर है। टेंट बनाकर अब भी लोग रह रहे हैं, लेकिन नमाज इस तरह से बारिश के आलम में लोगों ने ईद की अदा की है। इस खास मौके पर हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि गाज़ा के लोगों को जल्द से जल्द सुकून मिले। मेरे दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा इशारा आप लोगों से करना चाहता हूं। देखिए, ऐसे मौके बार बार नहीं आते हैं बात करने के लिए। रमज़ान तो जा रहा है, लेकिन एक बात याद रखना, नमाज रमज़ान के बाद भी फ़र्ज़ है। रमज़ान में तो मस्जिदें भरी हुई नज़र आती हैं, मगरिब की नमाज तक भी मस्जिदें फुल थीं, लेकिन इशा की नमाज से धीरे धीरे नमाजी कम होना शुरू हो जाएंगे। याद रखना, रमज़ान के बाद भी नमाज फ़र्ज़ है। जिस तरह से आपने रमज़ान में नमाज पढ़ी है, इसी तरह से रमज़ान के बाद भी नमाज पढ़ते रहना। दुनिया के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, ये सांस कब निकल जाएगी कुछ पता नहीं चलेगा, इसलिए नमाज को जो आपने पकड़ा है रमज़ान के महीने में, इसको छोड़ना मत। फिलहाल खबरों की तरफ चलते हैं, बात कर लेते हैं हमा-स की।
इसराइल की सेना गाजा से वापस जा चुकी है। netanyahu की तरफ से स्टेटमेंट आया कि हम हमा-स को खत्म कर चुके हैं, बचा कुचा हमा-स जो बचा है अभी गाजा के अंदर उसको भी हम बहुत जल्दी खत्म कर देंगे। बातें इसकी बड़ी बड़ी हैं, लेकिन इसकी मीडिया पूरी तरह से इसकी इन बड़ी बड़ी बातों की पोल खोल रही है। इजरायली अखबार हारेत्ज़ के मुताबिक इजरायली सेना अपने किसी भी मकसद को पूरा किए बिना खान यूनिस से पीछे हट गई है। यह हारेत्ज़ अखबार जो है ना, ये जब से जंग शुरू हुई है इसराइल की सच्चाई दिखा रहा है। जैसे हमारे यहाँ पर तो हर कोई गोदी मीडिया बना पड़ा है, चाहे टेलीविज़न हो या फिर अखबार, लेकिन कुछ हैं जो आज भी अपने ज़मीर को जिंदा रखते हुए सच्चाई दिखाते हैं। तो ऐसे ही कुछ मीडिया नेटवर्क हैं इसराइल के अंदर जो सच्चाई दिखाते हैं। हारेत्ज़ अखबार उनमें से एक है। एक और इजरायली अखबार है एदियोत अहरोनोत, इसने एक रिपोर्ट आज पब्लिश की है कि गाजा से इसराइल की सेना के वापस लौटने के बाद खान यूनिस में एक बार फिर से हमा-स ने अपना नियंत्रण हासिल कर लिया है। यानी एक बार फिर से खान यूनिस पर हमा-स का कब्जा हो चुका है। हमा-स की सरकार पहले भी खान यूनिस में चलती थी और एक बार फिर से हमा-स ने उस एरिया में अपना नियंत्रण हासिल कर लिया है। इन रिपोर्ट से एक बात साफ हो जाती है कि हमा-स अभी भी जिंदा है। netanyahu या उसकी सेना जो बड़ी बड़ी बातें कर रही है कि हमने हमा-स को मिटा दिया, यह पूरी तरह से गलत है। हमा-स आज भी उसी ताकत के साथ खान यूनिस के अंदर मौजूद है। सिर्फ और सिर्फ आम लोगों को मारकर इजरायली सेना वापस लौटी है। इसराइल की सेना ने इतने महीने में गाजा के अंदर जो करतूतें की हैं, अब उसकी पोलें धीरे धीरे खुल रही हैं। इजरायली मीडिया की एक और रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली सेना के अधिकारियों ने इस बात को अब कबूल किया है कि उन्हें इजरायली बस्तियों में गाजा की ओर जाने वाले सभी वाहनों को रोकने और अंदर मौजूद लोगों को मारने के आदेश मिले थे। ये कोई छोटी बात नहीं है मेरे दोस्तों। सेना को ऊपर से netanyahu और उसके नेताओं ने आदेश दिए थे कि कोई भी गाजा के अंदर कार से जाता है, चाहे वो आम आदमी हो या फिर हमा-स का कोई लड़ाका हो, उसको रोको, चेकिंग करो और मार दो। खुद इसराइल की मीडिया अब अपनी सेना की पोल खोल रही है, क्योंकि इसराइल के अंदर लगातार विरोध प्रदर्शन बढ़ रहे हैं। इसराइल की सेना बिना कुछ हासिल किए गाजा से वापस लौटी है। अरे बच्चों को मारना, महिलाओं को मारना, ये कोई जीत थोड़ी ना होती है। एक भी बंधक नहीं छुड़ा पाई, ना ही वहां पर कब्जा कर पाई, तो किस तरह की जीत है? यही चीज इसराइल की मीडिया अब खोल खोल कर रख रही है। दोस्तों, तीन चार दिन पहले ही मैंने आपको खबर दी थी कि खान यूनिस के अंदर हमा-स के लड़ाकों ने तकरीबन चौदह से इक्कीस इजरायली सैनिकों को एक झटके में मार दिया था। इसराइल ने सिर्फ पांच सैनिकों की बात कबूली थी, लेकिन दोस्तों हमा-स ने अब बाकायदा पूरा वीडियो उन हमलों का जारी किया है। वीडियो तो मैं आप लोगों को नहीं दिखा सकता, सेंसिटिव कंटेंट है, कुछ इस तरह से निशाना बनाया। ये जो आपको इसराइल के सैनिक दिख रहे हैं, ये फोटो हमास के कैमरे से लिए हुए हैं। हमास ने बाकायदा वीडियो जारी करते हुए ये जो दिख रहे हैं ना, इनको टारगेट किया और फिर इनको मार दिया। इसराइल की सेना खान यूनिस में गश्त कर रही थी, नीचे नीचे सुरंगों में इन्होंने बॉम्ब लगाए और चारों तरफ कैमरे भी फिट कर दिए थे। बॉम्ब फटे, इसराइल के सैनिक उड़े और वो सारी चीजें कैमरे में कैप्चर हो गई, जिसके बाद तकरीबन आठ मिनट का वीडियो हमास की तरफ से जारी किया गया। दोस्तों, इसराइल तकरीबन पैंतीस हजार मुसलमानों को ऑफिशियली गाजा के अंदर मार चुका है, लेकिन आज ईद के मौके पर इसराइल ने ईद की मुबारकबाद दी है। इसराइल की तरफ से ट्वीट किया गया कि हम इसराइल और दुनिया भर के अपने सभी मुस्लिम दोस्तों को ईद उल फित्र और eid mubarak की शुभकामनाएं देते हैं। यह ईद आपके लिए स्वास्थ्य, शांति और समृद्धि लाए। पैंतीस हजार मुसलमानों को मारने के बाद मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद दी जा रही है। अरे ये मुसलमानों को मुबारकबाद थोड़ी दे रहे हैं, ये तो वो उन हुक्मरानों को दे रहे हैं जिनके घर में यहूदियों की बहु बेटियां हैं। फिलहाल मुबारकबाद तो अमेरिका वालों ने भी दी है। एंटनी ब्लिंकन ने फिलिस्तीनियों को याद करते हुए मुबारकबाद दी। तो जितने भी लोग गाजा के लोगों के मानने में शामिल हैं, उन सभी ने मुसलमानों को ईद की मुबारकबाद दी। बड़ी खबर ब्रिटेन से आ रही है। ब्रिटेन का जो विदेश मंत्री है, बहुत दिन से बड़ी बड़ी बातें कर रहा था, दर्द दिखा रहा था कि हमें गाजा का कितना दर्द है, और इसराइल को धमकियां दी जा रही थी कि अगर आप गाजा में युद्ध विराम नहीं करते हैं, लोगों को मारना बंद नहीं करते हैं, तो हम हथियारों पर रोक लगा देंगे। ब्रिटेन ने बहुत हथियार दिए हैं इसराइल को, लेकिन दोस्तों सारा का सारा ढकोसला था। ऑफिशियली बयान ब्रिटेन के विदेश मंत्रालय की तरफ से आ चुका है कि ब्रिटेन इसराइल को हथियार देना बंद नहीं करेगा। ये सिर्फ और सिर्फ बड़ी बड़ी बातें दुनिया को बेवकूफ़ बनाने के लिए की जाती हैं। दोस्तों, लास्ट रिपोर्ट में मैंने आपको बताया था कि इसराइल का इरादा ईरान के न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर हमला करने का है, जहां पर परमाणु बम वगैरह का मामला चल रहा है। इसराइल ने धमकी दी है कि अगर ईरान हमारे ऊपर हमला करेगा तो हम न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर ईरान के हमला कर देंगे। जब ये बात सामने आई तो अब ईरान की तरफ से पलटवार करते हुए इसराइल से कहा गया है, ईरान के एक सांसद ने कहा कि अगर आप हमारी न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर हमला करते हैं तो सिर्फ 400 सेकंड दूर है हमारी मिसाइल, आपको सिर्फ 400 सेकंड के अंदर आपका जो परमाणु अड्डा है उसको तबाह कर देगी। इसराइल के जो परमाणु ठिकाने हैं उसकी जानकारी ईरान के पास है, हिजबुल्लाह के पास भी उसकी जानकारी है, और हमास ने जो 7 अक्टूबर को हमला किया था, कई सारी ऐसी रिपोर्ट आई थी कि बहुत सारे रॉकेट जो है इसी डिमोना परमाणु सुविधा के पास जाकर गिरे थे। एक रिपोर्ट तो ऐसी आई थी कि अगर थोड़ा सा भी रॉकेट आगे गिर जाता और परमाणु जो डिमोना परमाणु सुविधा है जहां पर अड्डे हैं इसराइल के, वहां पर गिर जाता तो एक बहुत बड़ी तबाही उस एरिया में आ सकती थी। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। गाजा के अंदर आज ईद के दिन क्या क्या हुआ है, कैसे वहां के लोगों ने ईद मनाई है, क्या इसराइल ने गाजा के लोगों को परेशान किया है, सारी चीज़ें हम आपको कल ईद के दिन बताएंगे। रिपोर्ट आपके पास ईद के दिन भी आएगी, दोपहर के बाद आपके पास रिपोर्ट आ जाएगी, क्योंकि हम आपको गाजा को भूलने नहीं देंगे।
ईद की खुशियाँ मनाएं, अपनों के साथ खुश रहें और ऐसे ही प्यार बांटते रहें। और हाँ, नमाज रमज़ान के बाद भी फ़र्ज़ है।